Jammu Kashmir के रियासी जिले के गांव में देश का पहला lithium भंडार मिला है। अब यहां पर खनन का काम शुरू होना है। ये भंडार मिलने के बाद अब इलाके के लोगों को रोजगार की आस बढ़ी है। लोगों का कहना है कि जो भी कंपनी यहां पर खनन के लिए आए वो यहां के लोगों को रोजगार दे।
हम सरकार से यही मांग करना चाहेंगे कि जो भी कंपनियां जहां पर काम करने के लिए आएंगी उन्हें उन्हें जो है जहां के यूथ जो है उन्हें पहला नंबर जो है प्रायोरिटी पर जहां के जो लोग हैं उन्हें जहां पर जो काम पे रखा जाए ताकि इन लोगों का रोज़गार भी चले।
पूर्व सरपंच के मुताबिक जमीन अधिग्रहण के लिए मुआवजे के रेट को लेकर सरकार की ओर से अभी तक कोई बात सामने नहीं आई है। उनका कहना है कि प्रभावित होने वाले लगभग 335 परिवारों का पुनर्वास कैसे किया जाएगा, ये सरकार बताए।
सबसे पहले इन लोगों को जहाँ पर इसको बसाना है उनके लिए बंदोबस्त किया जाए, वहाँ पर ये बैठे और इसका रेट जो है ये नहीं कि जो रो, रोड के रेट आ रहे हैं, जैसे कटरा से रेट आए हैं, लेकिन वो है सड़क बनाने का, ये पूरा गांव जा रहा है, इसके लिए अच्छे से अच्छे रेट सरकार ने देने चाहिए।
ये हमें अच्छा मुआवजा मिलना चाहिए, नहीं तो इतने कितने रसूखदार लोग, किनकी किसी की दुकानें, किसी के होटल, तो ये लोगों को यहीं दूसरी जगह बसाएंगे तो हम इन लोगों को वैसी ही फैसिलिटी वहाँ मिलनी चाहिए, जैसे स्कूल फैसिलिटी हो, स्कूल जहाँ हाई सेकेंडरी है, इतनी इतनी बड़ी ग्राउंड है, स्टेडियम है, हम चाहते हैं कि हमें वैसा ही वहाँ पे दूसरी जगह मिलनी चाहिए और अच्छी से अच्छी जगह मिलनी चाहिए, तो उसके बाद काम शुरू हो।
जीएसआई की रिसर्च में ये पता चला है कि माता वैष्णो देवी तीर्थ की तलहटी में बसे रियासी जिले के सलाल गांव में मौजूद lithium भंडार हाई क्वालिटी का है। ये आत्मनिर्भर भारत के लिए ऐतिहासिक और मील का पत्थर साबित होगा। इससे इलेक्ट्रिक वाहनों, ट्रांसपोर्ट और बैटरी इंडस्ट्री को बहुत मदद मिलेगी।